किसी भी जड़ी बूटी से कम नहीं है सदाबहार की पत्तियां, जानिए इनके बड़े फायदे। नमस्ते साथियों, स्वागत है आपका। साथियों, आज वक्त बदलने के साथ साथ बीमारियों ने भी अपने रूप बदलना शुरू कर दिया है, परंतु ऐसे में कई बार हम जरा सी सावधानी रखकर कई बीमारियों से बच भी सकते हैं। हमारे आसपास में ही ऐसी बहुत तरह की ऐसी चीजें पाई जाती हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद ही नहीं बल्कि कुदरत का वरदान साबित होती हैं। और इन्हीं में से एक है सदाबहार। जी हाँ, सदाबहार। इसके प्रयोग से हम कई तरह की बीमारियों को आसानी से खत्म कर सकते हैं या कम कर सकते हैं। आइए आपको जानकारी देते हैं कि इस साधारण से पौधे की पत्तियां किस किस बीमारी में असाधारण फायदा पहुंचा सकती हैं। तो लीजिए, पहला फायदा, गले के इन्फेक्शन को ठीक करता है। सदाबहार की पत्तियां गले में इन्फेक्शन की समस्या में बहुत फायदेमंद होती हैं। इसमें मौजूद alkaloids, ajmalicine, serpentine नामक तत्व शरीर में मौजूद संक्रमण को दूर करने में बहुत उपयोगी माने जाते हैं। immunity बढ़ाने के लिए भी सदाबहार की पत्तियों का काढ़ा और रस बहुत उपयोगी होता है। दूसरा फायदा, cancer से लड़ने में मददगार है। सदाबहार की पत्तियों का इस्तेमाल आपको cancer जैसी गंभीर बीमारियों से भी बचा सकता है। इनकी पत्तियों में मौजूद विनक्रिस्टिन और विनब्लास्टिन एल्कलॉइड cancer की कोशिकाओं को खत्म करने के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। जो लोग cancer की समस्या से जूझ रहे हैं वो डॉक्टर की सलाह पर सदाबहार की पत्तियों का सेवन कर सकते हैं। तीसरा फायदा, ब्लड प्रेशर की समस्या में फायदेमंद। सदाबहार की पत्तियों में मौजूद गुण हाई ब्लड प्रेशर में फायदेमंद होते हैं। आप ब्लड प्रेशर की समस्या में सदाबहार की जड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एक्सपर्ट की सलाह के आधार पर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए सदाबहार की पत्तियों और जड़ का सेवन कर सकते हैं। चौथा फायदा, डायबिटीज में लाभदायक। सदाबहार पत्तियों का सेवन करने से इंसुलिन के निर्माण में मदद मिलती है। ऐसे में यह सीधे तौर पर डायबिटीज के मरीजों के लिए फायदेमंद होता है। इसके उपयोग से डायबिटीज से परेशान लोगों को सबसे ज्यादा राहत मिलती है। ऐसे में डायबिटीज से परेशान लोगों को सदाबहार की पत्तियों का रस जरूर पीना चाहिए। पांचवा फायदा, पथरी के रोग में राहत देता है। गुर्दे की पथरी की समस्या से जूझ रहे लोगों को भी सदाबहार की पत्तियां फायदा पहुंचा सकती हैं।
सदाबहार की पत्तियों का गर्म पानी में उबालने के बाद उसके पानी को पीने की सलाह दी जाती है। छठा फायदा, त्वचा की समस्या खत्म होती है। अगर आपके शरीर में कहीं भी इन्फेक्शन या स्किन संबंधी कोई समस्या हो गई हो तो आप सदाबहार की पत्तियों का लेप का उपयोग कर सकते हैं। इसमें इन्फेक्शन का नाश करने वाले तत्व होते हैं जो कि आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकते हैं। तो साथियों, ये थी सदाबहार की पत्तियों के फायदों की बात। मानना या न मानना आपका फैसला। जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके बताइएगा। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तथा शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। डिस्क्लेमर, यह वीडियो आपके केवल सामान्य जानकारी प्रदान करने के लिए ही है। अधिक और सटीक जानकारी के लिए हमेशा किसी स्वास्थ्य विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य करें। BRGKpedia इस जानकारी की सत्यता का कोई भी दावा नहीं करता है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।